अब इस लेसन के लिए हम लोग देखते हैं कि किस तरह Opacity Maps यूज़ किए जाते हैं Unreal Engine के अंदर। तो अब ये फ़ोटोशॉप में आपको नज़र आ रहा होगा कि मेरे पास एक स्टिकर टाइप का, एक ग्राफिटी टाइप का एक वो पड़ा हुआ है, क्लिप आर्ट। तो मुझे ये इमेज यूज़ करनी है, मगर इसका मुझे वो एक ओपेसिटी मैप बनाना होगा। बड़ा आसान होता है ओपेसिटी मैप बनाना। जो चीज़ आपको शो करनी होती है वो आप वाइट रखें और जो आपको सेव नहीं करनी हो, जो आपको शो नहीं करनी होती उसको ब्लैक रखें। तो ये मैंने सेव किया हुआ है एक अपने Unreal Engine प्रोजेक्ट्स के अंदर मैं जाऊंगा, जो अभी हम लोग लास्ट लेसन में, आ, लेसन में जो फाइल यूज़ कर रहे थे उसके फोल्डर में जाऊंगा और मैं वहाँ उसको सेव कर दूंगा। आप कहीं पर भी सेव कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, मगर मैं अपने Unreal Engine में मैंने एक फोल्डर बनाया ओपेसिटी टेक्सचर में, मैंने उसमें इसको सेव कर दिया है graffiti dot J P G के नाम से ऑलरेडी। तो मैं, आ, उसी के ऊपर सेव करता हूँ ताकि आपको एक दफ़ा दिखाने के लिए कैसे सेव होता है। वैसे आप इंपोर्ट भी कर सकते हैं डायरेक्ट। अब मुझे ओपेसिटी मैप चाहिए, तो ओपेसिटी मैप के लिए जैसे आपको पता है कि जो ब्लैक कलर होता है वो शो नहीं होता, जो वाइट एरिया होता है वो शो कर देता है वो ओपेसिटी मैप का। तो मैं एक ओपेसिटी मैप बनाता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ कि ये ऐसे ये वाइट एरिया को सेलेक्ट कर लेता हूँ और एक नया लेयर में एक नई लेयर में जाता हूँ। अब इस नई लेयर के अंदर मैं एक आ, मैं बकेट लेके इस एरिया को ब्लैक कर देता हूँ क्योंकि मुझे ये एरिया शो नहीं करना। तो ये ब्लैक हो जाएगा एक तरह से। जब ये ब्लैक हो जाएगा, जो अंदर वाला एरिया है उसको मैं वाइट करूंगा। तो मैं कंट्रोल आई प्रेस करूंगा, कंट्रोल, कंट्रोल आई की आ, से ये मेरी सिलेक्शन इन्वर्ट हो जाएगी, शिफ्ट कंट्रोल आई, ठीक है, या फिर कमांड शिफ्ट कमांड, यानी कि मैक में शिफ्ट कमांड आई। अब मैं यहाँ पर वाइट कलर ड्रॉप कर दूंगा। अब जब वाइट कलर ड्रॉप हो जाएंगे तो आप देखेंगे कुछ एरिया में वाइट कलर ड्रॉप नहीं है, इसको एक एक करके मुझे करना पड़ेगा। बेस्ट तरीका तो यह है कि मैं एक नई लेयर बना के उसमें फिल कलर की स्टाइल लगा दूं और उससे क्या होगा, सब एक साथ ही वाइट हो जाएगा। मगर आ, आपको थोड़ा आ, शो करने के लिए कि मैनुअली कैसे काम किया जाता है, मैं आपको ये मैनुअली दिखा देता हूँ। बस क्योंकि ये थोड़ा स्लो प्रोसेस है, आप जल्दी भी कर सकते हैं, आ, एक नई लेयर बना के, वो ज़्यादा आसान हो जाएगा। मगर थोड़ा मैं यहाँ पर ये दिखा दूँ तो ये जैसे ही हो जाएगा आपका एक तरह से अब वो बन जाएगा ओपेसिटी मैप। तो ये तकरीबन हो गया है।
थोड़ा सा इस चीज़ में टाइम लगता है क्योंकि ये मैनुअल मेथड है, थोड़ा लंबा प्रोसेस हो जाता है। ठीक है, अब ये हमारे पास एक ओपेसिटी मैप बन गया है। आ, और अब मुझे जो क्या करना होगा, यहाँ से इमेज डिलीट कर देनी होगी, मुझे इमेज नहीं चाहिए। अब मैं इसको सेव कर लूँगा एज ए ओपेसिटी मैप उसी Unreal Engine के फोल्डर में। तो मैं ये जितनी भी चीज़ें सेव कर रहा हूँ ये अपने Unreal Engine के फोल्डर में जाके सेव कर रहा हूँ। लैंड्स के प्रोजेक्ट जो हम लोगों ने लास्ट काम कर रहे थे उस उस फोल्डर उस प्रोजेक्ट की फोल्डर में, और जो मैंने एक ओपेसिटी टेक्सचर का कंटेंट फोल्डर में टेक्सचर बनाया, फोल्डर बनाया, उसी में मैं कर रहा हूँ उसको सेव। अब ये सेव हो चुका है। अब इसको मैं ओके करूँगा यहाँ से। अब मैं जैसे ही Unreal Engine में जाऊँगा, Unreal Engine को पता चल जाएगा कि मैंने कोई फाइल सेव करी है, तो वो मुझे ऑटोमेटिकली बोलेगा इंपोर्ट करने को, क्योंकि उसको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि भाई नया नई कोई फाइल वाइल जो है वहाँ पर आ गई है, इसको इंपोर्ट करना है। जैसे ही मैंने इंपोर्ट किया वो फाइल्स ऑटोमेटिकली मेरे Unreal Engine में आ गई, वरना आपको मैनुअली इंपोर्ट करना होगा, वो भी आप कर सकते हैं। अब देखते हैं कि ये Opacity Maps कैसे लगाया जाता है। तो पहले तो मैं राइट क्लिक करूँगा, नया मटेरियल बनाऊंगा जैसे लास्ट टाइम बनाया था, उसका नाम रख दूंगा ग्राफिटी। ठीक है, तो ग्राफिटी ऑलरेडी बना हुआ है तो मैं सेम नाम नहीं रख सकता, तो मैं इसको अंडरस्कोर मैट कर दूंगा। तो अब ये इसको डबल क्लिक करूंगा मैं, और इसको मैं थोड़ा यहाँ डॉक कर देता हूँ ताकि साथ ही रहे। और मैं यहाँ पर पहले अपना अल्बीडो लगा के बेस कलर में लगा दूंगा, आरजीबी कनेक्ट कर दूंगा। अब मुझे ओपेसिटी चाहिए। अब आप देख सकते हो ओपेसिटी जो है और ओपेसिटी मैप दोनों जो है वो डिसेबल हुए हैं। अब मुझे क्योंकि इसको ये मेरा ब्लेंड मोड जो है वो डिफ़ॉल्ट लेट है, वो ओपेक है, तो मुझे ओपेक से इसको ट्रांसलूसेंट बनाना होगा। तो मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, मटेरियल में आके ट्रांसलूसेंट कर दूंगा। ये सब आपको लेफ्ट साइड पर नजर आ रहा होगा सेटिंग में। अब मुझे पास ओपेसिटी मुझे मिल गई, मगर मेरे पास metallic, roughness, emissive colour, opacity mask, ये सब चला गया। उसके लिए मुझे क्या करना होगा, अपने लाइट मोड में आना होगा। तो देखते हैं लाइट मोड किधर है, जहां आपको लाइटिंग मोड डिटेल में नज़र आ जाएगा। तो उस लाइटिंग मोड के अंदर मुझे चूज करना होगा surface translucency volume. Surface translucency volume जब आप इसको चेंज कर देंगे, आपके पास specular, roughness, metallic, opacity mask और सब चीज़ें जो एब्रेसिव कलर, सॉरी, ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी। अब मैं बाकी भी लगा सकता हूँ, मगर मुझे नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ अपना ओपेसिटी मैप चाहिए। मैं ओपेसिटी मैप ले आऊँगा। ठीक है, तो मैं इस आरजीबी को ओपेसिटी मास्क में लगा दूंगा। वैसे आप अल्फा जो ए आपको सबसे नीचे नजर आ रहा है वो भी लगा सकते हैं, उससे अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा, मगर मैं आरजीबी लगा देता हूँ।
अब मैं रफनेस और मेटालिक भी लगा देता हूँ थोड़ा सा, और मेटालिक के लिए इसको पॉइंट फाइव कर देता हूँ, हाफ रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्टिव बन जाएगी ये। और मैं रफनेस भी लगा देता हूँ, उसको भी हाफ कर देता हूँ, पॉइंट फाइव, ये भी रफनेस पे लगा देता हूँ। तो मेरे पास एक तरह से पूरा एक अच्छा मटेरियल बन चुका है। इसको सेव कर दूंगा। अब मैं वापस अपने लेस उसमें जाऊंगा लेवल में। अब मैं ये जो मेरे पास मटेरियल बन चुका है मैं इसमें एक चीज़ लगा दूंगा। ये थोड़ा, अ, अपसाइड डाउन आ रहा है तो मैं इसको रोटेट कर दूंगा इस पूरे प्लेन को, बजाय, अ, मटेरियल रोटेट करने के मैं प्लेन ही रोटेट कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं किस तरह जो बैकग्राउंड है वो नहीं आ रहा नज़र, सिर्फ मेरा डिज़ाइन नज़र आ रहा है और मुझे रिफ्लेक्शन भी मिल रहा है यहाँ पर क्योंकि मैंने मेटालिक लगा दिया था, रफनेस भी मिल रहा है। और आप ये देख सकते हैं सी थ्रू है थोड़ा क्योंकि मैंने आर जी बी यूज़ किया था, जैसे मैं आपको बताया था ए अल्फ़ा है, आप अल्फ़ा यूज़ कर सकते हैं बजाय आर जी बी लगाने के, अल्फ़ा लगाते हैं ओपेसिटी में तो आपको ये एक तरह से, आ, वो मिल जाएगा। तो अब, आ, हम लोग एक और काम करते हैं, आ, क्यूब लेते हैं और क्यूब पे जो है हम लोग ये लगाते हैं। आप इसी तरह जिस तरह मैंने मटेरियल बनाया, अब डीकैल मटेरियल, जैसे डीकैल मैंने आपको, अ, बताया था कि डीकैल क्या होता है, डीकैल जो है आपका एक तरह से स्टिकर टाइप का होता है। अब देखते हैं डीकैल कैसे बनाया जाता है, तो डीकैल भी बना सकते हैं। तो, अ, उसके लिए, अ, आप देख सकते हैं मेरे पास ये टेक्सचर है इसका वॉल का। पहले तो मैं ये लगा देता हूँ जो लास्ट क्लास में हम लोगों ने बनाया था, ठीक है। ये बनाने के बाद मेरे पास एक टेक्सचर सेट हो जाएगा। मैं इसको थोड़ा सा रोटेट करता हूँ ताकि फ्रंट साइड आ जाए मेरे पास, सही। तो क्योंकि डीकैल लगाना है, डीकैल लगाने के लिए आपके पास, अ, आपको बताने के लिए मैंने ये दूसरा मटेरियल लगा दिया ताकि डीकैल इसके ऊपर लगा दूँ, समझ में अच्छा आ जाता है इस तरह। फिर अब मुझे इसको डीकैल कन्वर्ट करना होगा। और कैसे करूँगा, एक, अ, नया मटेरियल बनाना होगा। अभी तो ये पुराना मटेरियल जैसे बनाया था इसी तरह बनेगा, तो मैं इसी पर जाऊंगा, इसी को डीकैल बना देता हूँ। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, अब इस मटेरियल की जो सेटिंग्स होंगी, मटेरियल मेन मटेरियल को लूँगा और इसकी सेटिंग्स जो लेफ्ट साइड पे, उसमें मटेरियल डोमेन को सरफेस की जगह डिफर्ड डीकैल कर दूंगा। जब डिफर्ड डीकैल हो जाएगा तो ये एक तरह से आपका डीकैल बन जाएगा। मगर यहाँ पर क्या है कि मुझे, आ, ये टेक्सचर सैंपल की जो ओपेसिटी मैप जो लगा हुआ है ना, ओपेसिटी मैप का आर जी बी नहीं, आ, अल्फ़ा चाहिए होगा, ठीक है। आ, और इसके अलावा मैं क्या कर सकता हूँ, मैं अपने टेक्सचर जो मेरा, आ, बेस कलर जो है उसका अल्फ़ा भी लगा सकता हूँ, ओपेसिटी मैप का भी लगा सकता हूँ और अपने टेक्सचर कलर यानी कि अपने बेस कलर का भी लगा सकता हूँ, ठीक है। और, और या तो फिर आप नॉर्मल भी लगा सकते हैं, मगर बेस्ट ये कि आप अल्फ़ा लगा दो, ज़्यादा अच्छा आपको रिजल्ट देता है, ठीक है। अब ये, ये डीकैल बन चुका है। अब ये नॉर्मल मटेरियल नहीं, अब ये डीकैल बन गया जैसे हमने पहले यूज़ किया था पहले शुरू शुरू के लेक्चर में। अब मैं यहाँ लगा भी सकता हूँ या ऊपर लगा देता हूँ मैं, चाहे फर्ज करें यहाँ भी लगा देता हूँ।
अब आप देख सकते हैं कि ये इसके ऊपर आ गया। अब मैं इसको रोटेट भी कर सकता हूँ, ठीक है। अब मैं इसको मूव भी कर सकता हूँ, उसकी स्केल अप और डाउन भी कर सकता हूँ। जिस तरह के हम लोग नॉर्मली डीकैल लगाते हैं उसी तरह बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं किस तरह आसान होता है अपना खुद का डीकैल बनाना। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरह अपना आप डीकैल बना सकते हैं एक तरीके से। अब मैं इसको फ्लोर पे भी लगा सकता हूँ, मैं इसको यानी ज़मीन के ऊपर भी लगा सकता हूँ। अगर मैं इसको नीचे मूव करूँगा, ठीक है, तो ये ज़मीन के ऊपर आ जाएगा। तो अब मैं इसको फेड भी कर सकता हूँ, जैसे पीछे की तरफ करूँगा, जितना पीछे लेके जाऊँगा ये उतना फेड होना शुरू हो जाएगा। अब ये थोड़ा सा टेढ़ा लगा हुआ है, रोटेशन थोड़ी टेढ़ी हुई हुई है, इस वजह से एक साइड से फेड हो रहा है, दूसरी साइड से सेव नहीं हो रहा। अब अगर मैं इसको फ्लोर पे लगाऊंगा तो आप देख सकते हैं ये फ्लोर पे जा रहा है। तो, अ, फ़र्ज़ करें मैं इसको रोटेट करता हूँ फ्लोर के डायरेक्शन पे ताकि सही तरह फ्लोर पे नज़र आए, ठीक है। और थोड़ा सा इसको पीछे की तरफ लेकर आता हूँ तो यहाँ पर ये आ गया नज़र। आप देखते हैं फ्लोर के ऊपर ये आना शुरू हो गया नज़र। तो इस तरह आप इसको फ्लोर पे भी लगा सकते हैं। अगर मुझे ये फ्लोर पे चाहिए मगर मुझे ये ब्रिक वॉल पे नहीं चाहिए, तो मैं क्या करूँगा कि ब्रिक वॉल पे जाके मैं इसकी रिसीव डेकैल को हटा दूंगा, ठीक है। सिर्फ मुझे इस, अ, फ्लोर पे, लैंडस्केप पे चाहिए, लैंडस्केप जो है वो फ्लोर है। तो यहाँ पर भी डीकेल की एक ऑप्शन होती है रिसीव डीकेल, मगर फ्लोर पे वो मैं मुझे रखनी है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि वो, अ, अ, जो है वो इनेबल्ड है, मैंने उसको, अ, रखनी है, मुझे उसको रिमूव नहीं करनी। मैं रिमूव कर दूंगा सिर्फ ब्रिक वॉल पे, क्योंकि मुझे ब्रिक वॉल के ऊपर नहीं चाहिए। तो मुझे जो चाहिए वो चाहिए सिर्फ फ्लोर के ऊपर। तो मैं ब्रिक वॉल लूँगा, अपना बॉक्स लूँगा, यहाँ पर डिटेल में जाके मैं या टाइप करूँगा डीकैल और मैं इसको अनचेक कर दूंगा रिसीव डीकैल को। तो उससे क्या होगा कि वो, अ, वॉल, मुझे वो वॉल पे नहीं मिलेगी, वो बॉक्स के ऊपर नहीं जाएगा, सिर्फ वो फ्लोर पर रहेगा। तो इस तरह मैं उसको हटा सकता हूँ जहाँ से भी मुझे हटाना है। तो मैंने इसको वहाँ से हटा दिया बॉक्स के ऊपर से। अब ये सिर्फ फ्लोर पे नज़र आ रहा है, बॉक्स पे नज़र नहीं आ रहा। तो इस तरह आप इसको जहाँ से हटाना चाहते हैं वहाँ से हटा भी सकते हैं। तो ये सब आपके ऊपर ये डिपेंड करता है। तो आप, उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा किस तरह डीकैल, ओपेसिटी, डीकैल्स और ओपेसिटी मैप वाले मटेरियल बनाए जाते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम अभी कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। मैंने ये नोटिस किया है कि आप में से काफ़ी लोग मेरे वीडियोस मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर देख रहे हैं। तो भाई अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप zinteractive कम्युनिटी का एक अहम हिस्सा बन जाएं। और एक और अहम बात बताता चलूं, प्लीज़ मेरी वीडियोस को डाउनलोड ना कीजिए, सिर्फ उन्हें ऑनलाइन देखें। जब आप उन्हें डाउनलोड करते हैं तो मेरे चैनल का वॉच टाइम आवर असरअंदाज होता है, जो बहुत नुकसानदेह है। तो प्लीज़ आप उन्हें डाउनलोड ना करें बल्कि ऑनलाइन देखें। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें और अपना बहुत ख्याल रखें।